शिमारू के नई वेडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप इस तरह से बेजार होकर शिफ्ट हो जाएंगे तो हमारे लिए नुकसान की बात है सर, don't worry, इसको कंट्रोल में करने के लिए विवस्ता हो गई है DCP विजय कुमार मालू में ना, पुलिस कमिशनर की पद्वी दिया है, प्रमोट कर दिया उसे कल वो यहां आने वाला है, उसका कितना पावर है, पता ना आपको अगर वो अपनी पूरी ताकत से आये तो यहां के सारी गुंडा गर्दी को एक मिनट पे खतम करनेंगा सर प्लीज, नो कमेंट्स छोड़कर कुछ भी बोलिये सर आप जैसी जोइन करेंगे क्राइम रुक जाएगा ऐसा सीम साब चीक चीक कर बोल रहे थे अब क्या हो गया पुलिस के सामने अटेक माडर यह देखे गुंडो का स्टेट्मेंट यह पुलिस किसी काम की नहीं है हमारा बॉस मारा गया हम बदला लेंगे हमारे बॉस को जिसने मारा है हम लोग उसे ऐसे नहीं छोड़ेंगे जोबीस घंटें अंडर उसको डूड निकालेंगे और फार देंगे लिस आंसर तो इस कुस्टू बोलिये सर प्लीज शॉप नो मोर कॉंश्टन्स आप लोगों के सवालों का एक ही जवाब है बहुत जल्दी शहर से क्राइम खत्म हो जाएगा क्रूब हो तो I need to complete some of my personal work, then I'll go. Driver, वावरेट रोट, पुलिस कॉर्टर चलो. मैडम? तुम इतने शॉक्यों हो रहे हो? मैडम, पुलिस कॉर्टर? हिंदी में बाद समझ में नहीं आती क्या? Come on, let's move. क्यों रो रहे हो? पापा रोज मुझे तो रुपए दिया करते थे, जिससे मैं बिस्किट लेकर खा लेती थी. आज तो मेरे पास कुछ भी नहीं है, I'm feeling so hungry. अरे रे, इतनी से बात के लिए रो रहे हो, मेरे खाने में स्याद आदा कर लेंगे. ये लो, खाओ. अब क्या हुआ? मुझे मम्मी चाहिए. लेकिन तुम्हारी मम्मी तुम मर चुकी है. ये मुझे मम्मी चाहिए. जो इंसान मर जाते हैं, वो आसमान में तारे बन जाते हैं. कुछ भी करने से वो आपस नहीं आते. अच्छा बताओ तो, तुम्हारी मा कैसे मरी? ठंड़ी लगने की वज़े से, वो अपने आपको सम्हाल नहीं पाई. और घासले डाल कर मर गई वो. तुम्हारे पापा अच्छे नहीं हैं. सही कहा, वो मुझे प्यार भी नहीं करते, और मेरा खयाल भी नहीं रखते. तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारा खयाल रखूँगा, और मैं तुम्हें प्यार भी करूँगा. अले लले, देखो, देखो. क्या लाई हो? मेरे स्कूल की फोटो, अच्छी है ना, अब कैसा लग रहा है, अच्छा है ना, अरे वाह, हाई अनिल, how is my dress, वाउ, सुपर, ये लगा लो, और भी अच्छी लगोगी, अनि, भूलेने नहीं गया, अभी लाया, अनिल, एक्स्क्यूज मी, प्रशान्त है क्या, कौन प्रशान्त, ये प्रशान्त काई घर है न, नहीं, उन्हें घर खाली की हुए, एक साल हो गया, एक्स्क्यूज मी, यहाँ कवीता और नवी नाम के लोग रहते थे, वो आजकल कहा है, मुझे मालूम नहीं, हम लोग नए है, बाजू में पूछ लो, ओके, थांक यू, दिव्या, हाई आंटी, तू यहाँ, अब किसका घर बर बाद करने आई है, आंटी, आप ये कैसी बाते कर रहे हैं, ये देख, मुहान, मुहान को क्या हुआ, सच सुनना चाहती है, लोगों के घर में काम को रहे हैं, करके, बड़ी मुश्किल से मैंने अपने बेटे को पाला है, मेरा कश्ट मैं ही जानती हूँ, लेकिन तुम्हारी वज़ा से उसके जिंदेगी बरबाद हो गई, हाई प्रिया, है, हाई कहती है, आ गई इतना बड़ा मुह खोलके, मा, बेचारी प्रिया, दो साल के बाद व अभी वापस आए, तो क्या फाइदा, तु इज़त से घर के अंदर आ जा, वरना मुझे भी तुम्हारे साथ बुरा सुलुक करना पड़ेगा, चला अंदर, प्रिया, मैंने कहा ना तुझा अंदर आने क्रिया, मम्मी गुसे में कुछ भी बोल गई, वो सब छड़, तु क おお, तु मुझे नहीं मिल पाऊगी, प्रिया, वट वाए, अनिल कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, देदी, अनिल से मिलने के लिए, लाइन में क्यों बेठी हो, 500 रुपे दोगी, तो इंस्पेकटेर इस्पेशल इंट्री देगा, क्योरे, इतना जो कुछ सहरी हूँ, जो उसको देखने के लिए मैं पैसे देकर अंदर जाओं लेकिन दिदी आपका टाइम नुकसान हो रहा है मालूम है अच्छी तरह से जानती हूं एक तो यह है जो अपने भाई से मिलने के लिए जित पेड़ी हुई है मेरी सुनती कहा है मैं यहां खुद नहीं आई हूं एक यह है जो अपने भाई से बार-बार मिलने के लिए मरी जा रही है अरे नहीं दिदी अनिल वो क्या आना कि एकल बेल पर छूड़ जाएगा कि एक चैनल यह जो जो डिदी उतर फूल खेल रहे ना उसके बार में पूरा निटेल लेने का है समझा क्या है बच्चा और निकाल उसका भाई प्रिया चैन्तरपदी होटल में ठहरी हुई है लेंर प्रूस्ट लेंर प्लूस ना पंग ये लेंना करण खाने अला ना गब-बları I won't disappoint you sir please hello hello sir hello yes sir sir give me one opportunity I will prove myself sir I will prove myself prove कर दिखाया हम रोको यह लो है प्रिया है क्या यह मैं है प्रिया है है हाई हाई हाव यू फाइन प्रिया आश्त में देखकर बहुत खुशी हो रहें है हमारे बैक्ग्राउंड में पली बड़ी और आज नेशनल लेबल पर अपना नाम रोशन करके आई हो एम टीवी वी टीवी जिस चानल पर देखो तुमारा गाना तुमारा डांस तुम ये टैलेंटेड हो मुझे तो यकिन ही नहीं हो रहा मुझे पर किसी को यकिन नहीं था लेकिन अनिल को पूरा भरोसा था मैं उसे ठैंक्स कहना चाहती हूँ कहां है वो मैं उससे मिलना चाहती हूँ इसलिए मैं अपना बिजी शिरूल छोड़कर यहां पर आई हूँ अनिल है कहां और क्या कर रहा है वो अनिल अब स्पोईल हो गया है प्रिया वाट? आज वो इस शेहर का सबसे बड़ा गुंडा बन गया है सिफ इतना ही नहीं प्रिया वो एक दिन में दो दो खुन भी करता है नहीं मुझे उससे मिलना होगा लेकिन अब वो जेल में नहीं है तुम्हें शेहर में आई हो उसे पता चल गया है इसलिए वो बेल लेकर बाहर आ गया है लेकिन वो यहां तो आया नहीं हो सकता है तुम्हें पता ना चला हो और तुम्हें देखकर चला गया हो तुम्हें बता है वो कहा रहता है तुछलो लेकिन प्रिया प्लीज वो भाई वो लाउंडिया बिलकुल हाई फंडू है और तु एक लोकल गुंडा ऐसे कैसे चलेगा वाई एक तुई है जो मेरी पूरी लाइफ की स्टोरी जानता है चल सुना लेकिन वो लाइफ भी बड़ी मज़ेदार थी है अगवान की जैसे माबाब देवी जैसे बहन जा कि अगर आए अगर आए अगर वीच अजार रुपए चाहिए किसले चाहिए कॉल सेंटर जोइन करना चाहता हूं इससे सरफ फार दोगा तरह तुझे शरम होती तो तु एसी बाते नहीं करता यहां अभी मेरा दिमाग मत थरा कर तुझे पता है मुझे दो आल्रेडी अटे अगर आप इसी तरह अपनी बीपी बढ़ाते रहोगे तो तीसरा टैक आने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा इसलिए मेरे बात सुनो कल से ही मैं जॉब शुरू करना चाहता हूं सिर्फ नाइट ड्यूटी करने का 15,000 रुपए मिल रहा है इससे अच्छी खासी लाइफ स वो सब काम करने में मज़ा नहीं था मुझ बंद कर अपना लोग मजे के काम नहीं करतें पैसे के लिए करते हैं लेकिन मैंने कहा ना बापा को देख्या कॉल सेंटर नहीं वाल सेंटर नहीं जो लाके दूंगा खाके पड़े रहना आप कुछ भी कहिए अंकल आपका बिटा पहले इसको ट्रैनिंग में भीजिए तो सही फिर देखिए यह अपनी लाइफ कैसे सदाता है सोन मेरे सर पे हाथ रखके कसम खा कि तू काम पे सही ढंक से जाएगा हां कसम खाता हूं थू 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 ऐसे बेटे का बाप बनना भी गुना है सर की कोई कीम तुम उनके लिए ऐसे बाते क्यों करते हो क्योंकि तू अच्छी है ना इसलिए तेरे आँखों को सब कुछ अच्छा रिखाई देता है लेकिन मैं तो सही हूँ ही नहीं इसलिए मैं सब की आखों में खलता रहता हूं इंक्लूडिंग नॉन स्टॉप नॉनसेंस मेरा शोरी सुबह की पहली मीटिंग में प्रिया के साथ करता हूं उसके बाद कोई और हो के आज अनील अव हाय हाय क्या प्रिया तेरे डाधी तू सुबह सुबह टुली होके पड़े हैं यह तो इनका डेली का रूटीन है यह सब थेरी वजह से ऐसा क्या रहा है मेरे पास कोई और काम नहीं है क्या है सिस्थिती में ब्यसी की पढ़ाई कर रही है लेकिन कुछ भी हो मैं इनका होने वाला जमाई हूँ तो सेवा भी घरनी पड़ेगी यह मेरी टॉबल है तू यह पकड़ तेंक यू अनिल क्या तू किसी बैंक एंपलोई को जानता है क्यों वो मुझे लोन चाहिए क्या बात है अपने बाप को और टल्ली करना है क्या अनिल बी सीरियस स्टार टीवी वालों ने एक कॉंपटिशन रखा है रीजिनल लैंगवेज सिंगिंग एंड डांसिंग कॉंपटिशन जीती तो सेनिल वोड नहीं डायरेक्ट बॉली वोड पहँच जाओंगी मैं इसलिए मुझे पार्टिसिपिट करना है तो इसके लिए पैसे चाहिए है नो नो फ्री एंट्री उसके लिए रिप्रेशन एक्सपेंसेज कॉस्ट्यूम्स सीदीज कोरियोग्राफर्स मेकप मटीरियल ये सारा खर्चा हमें ही करना है कितने में होगा सथ 10-15 थाउसंग हो जाएगा पर अच्छे से महनत करना थांक यू लव यू अनिल लव यू बे इसले बोलता हूं बिटे बियर बियर पी लिया कर अरे मेरी हालत तूनी समझेगा यार चोड़ने इसको पूरा टाइट हो गया अरे पीना है तो पी नहीं पीना है तो जाना अरे एक चंदू गरूप है जहां मस्त पत्ता खेला जाता है चलेगे मस्ती करेगा अच्छा तू कि non five राग का जोला सकता है sama जिस जिस के पास जितना पैसा निगालो चलने ला बेर के लिए पैसे नहीं तू पैसे मांग रहा है है तो निकल भाई तेरे को तो अपनी हालत मालुम है ना मैं तो हमेशा ही खाली रहता हूं ए टीके और टाइम खाली कलकता वाली यह तो तेरे पापा ने तुझे गिफ्ट किया था और तुझे बेचने की बात कर रहा है मैं बेचने के लिए तोड़ी कह रहा हूं पागल गिर्वी रख्ये पैसे लेखिया बाद में चुड़ा लेंगे उसे अच्छा तो तु जुए में जीते गाई तुझे पक्का मालुम है ना गुलाम बनके पैदा हुआ हूं तू सिर्फ मेरा चलवा देख आप सिर्फ पाँ थां गुलाम १ॉ पांच थार मेरा दोहजार मेहा थार यो kili कर के निकलगा यह क्या यह तो जीतने देना देखते कहां तेक जीतने साला चल लए चोटे कितना हुआ 17,000 हुआ है इसमें आधा निकाल और बाच चुड़ा कर ला और आधा परसनल खर्ची के लिए पंदरां 15 का दाओं खेलना डारलिंग कम यह सब्सक्राइब यह नहीं गरुन टूळना चाहता है लेकिन हम और गेम खेलना डारलिंग एब मुझे कुछ अरजंट काम है तेरे पास टाइम नहीं है तो क्या हुआ और पास तो टाइम ही टाइम है डारलिंग फा। चो है नहीं चोड़ा तो मार का एका तू कोन है तीरी अवकाद क्या है पबलिक के सामने तो मुझे से उसी और प्राइख ऑल कर रहा है कर रषाब! आ कर थो! कर दो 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 कर धाय, वाय.. चोड़ दे डार्लिंग है खेल को खेल की तरह खेलेगा तो ही खेल का असली मसा आएगा और तू साला चार चिंडी लोगों के साथ में बिठाकर खेल का मसा कोड़ा रहा है जीतना चाहता है तू नाइए जीतने के लिए किसमत चाहिए और किसमत यहां लिखी होती है दोबारा दिखा तो आख फोड़ दूगा अनिल मेरे को बहुत ड़र लग रहा है यार अगर जिन्दगी जीना है ना तो रिस्क लेना पड़ता है क्या भाई वह पागल चंदू कौने पता है तेरे को कौने बे कोई मिनिस्टर का बेटा है क्या बात करता है ये पता है तेरे कूश के बारे में हमें डूटते हुए या आ जाएगे वह हैं ये मैंने उनको मारा है और अगर तेरी इत्नी फट रही है ना तो घर में जाके छुप इतनी रात को तुम यह पैसे है यह क्या हो कुछ नहीं यह सब चोड़ यह पैसे रख लेक लेकिन यह क्या टेन रूपीज ट्वेंटी रूपीज है वाट इस यह सारा पैसा तुम्हार है नहीं वह मेरा दूस्त ओफिस में काम करता है ना उससे उधार लेकर आया हूं लेकिन नहीं है अन्यवेज थांक यू सो मच लव यू अनिल लव यू बेबी तू मेरा बेटा ने दुष्मान है इतने सालों सब पुलिस की नोकरी कर रहा हूं मैं आस तक मैंने डंडे का इस्तमाल तक नहीं किया वह पागल चंदू कोने मालूम तरको 17 साल की उमर से ओ लोग यहा बबलू चंद्रा बबलू चंद्रा कोने मालूम है कैट माधों का जमाई है और कैट माधों कोने मालूम है माही का चेला है और माही कोने मालूम है गोरी पाल का कॉंसिलर है कॉंसिलर बस इतना ही है ना प्रेसिडेंट ओफ इंडिया तो नहीं है न ये पकवास बंगर सुनि है राज मालूम तो क्या हो गया तूने उसको क्यों मारा पहले उसने मुझे मारा था तो उसमें क्या हुआ तेरा वहां जाना और उन लोगों की इतनी शिफारिश क्यों कर रहे हैं बताइए बेटा तेरको कितना कर चुके कोई गिंती नहीं है मैंने खुद कितनी लाशों को उठाया लेकिन तुम्हें उन परस्तितियों में नहीं देखना चाहता ठीक है पापा आज से मैं उनसे कोई वास्ता ने रखूंगा तो ठीक है चल मेर साथ कहां उन लोगों से माफी मांगने के लिए बेटा कर उससे माफी मांग ले बेटा मा तुमने एक मर्द बेटे को जनम दिया है और पापा उन चिंदी चोर लोगों से माफी मांगने के लिए कह रहे है इससे अच्छा तो मैं अपनी जान देना पसंद करूंगा जाके अपने पती से बोलो कि स्वाभिमान से जिना पसंद करें यह बिल्कुल नहीं सुद्रे का मैं तुझे बता रहा हूं मिनाची तेरे लाड प्यार ने इसको बिगाड के रख दिया है और ते दे इसको लाड प्यार क्या खाके परता किया था बस भी कीजिए क्यों इतना टेंशन ले रहे हैं आप सब्र से काम लीजे अनिल है प्रिया अब तुम उन गुण्डों के पास जाओगे और उन सभी से सौरी बोलोगे लेकिन प्रिया वो तुप जस्ट डू वोट आम सेंग ठीक है अब बेवजा परिशान हो रहे हैं आपकी तबियत खराब हो जाएगी मैं यह कह रही थी को हो जाने तो मुझे एकला छोड़ दो पस पापा चलो सारी बोलते हैं यह यह मेरा बेटा है कुलिस वाले का देखा तुमने में अक्षी चलो मेरे साथ अंकल इतनी देर से बिंती कर रहे थे लेकिन नहीं आप इतनी देर से समझा रही थी लेकिन एक गोरी चिट्टी लड़की ने क्या बोल दिया सारी बोलने के मेरे कदमों की आहट सुनते ही डर के भाग जाते हैं जो मैं जो बोलू पाव में गुंगरू बांद के आजाए मेरे जैसा जिगर उनके पास है क्या उनके पास है क्या उनके पास है जाए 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 मामा की जगह है उदर सिनेमा में अम्रेश्पुरी इधर यहां पे अपने मामा अम्रेश्पुरी जैसा नेता बनता था ना वैसे अपने मामा बने तो देखता जारे मैं उन में से नहीं हूं जो सिनेमा के नकली नेताओं की तरह पैंतरे खेलों मैं तो उन में से हो जो पॉलि टेंगर वाला मोबैल दे हैं कि है कि है कि लो हां क्या हुआ माही आप बाई मेरे पिता जी हमेशा कहते थे राज नीति में हमेशा आगे वाले को खिंच कर पीछे ले आओ लेकिन मैंने उनकी बात कभी भी नहीं सुने अरे लेकिन हुआ क्या अरे हो ना क्या है? कबसे तु मुझे कह रहे हो कि मुझे आगे लाओगे? कब तक इस माही को खयाली पकवान खिलाते रहोगे? बताओ कुछ दिन तक सबर करो, सब ठीक हो जाएगा सबर क्या करो, जब तक सब कुछ ठीक होगा, तब तक तो मैं रोट पर ही आजाओँगा ना उसके लिए मुझे क्या करना होगा? अरे और क्या करना होगा? मेरे जो शुटर लोग है ना, वो आप पूरे के पूरे बैंगलूर को बंद करने की सोच रहे हैं अब बैंगलूर को बंद होने से, और कोई भी नहीं रोख सकता, ये ताय है, मेरे लड़के लोगों ने ये फैसला कर लिया है तो कर लिया, अब आगे जो करना है, वो आपको करना है, कुछ भी हो जाए पर बैंगलूर बंद होके रहेगा ये माही, माही इसने इसको धोया है, कोई मामोली आदमी नहीं होगा लगता है इसके लक्षान ठीक नहीं लगते यह दोबार अगर उसके पीछे जाए ना तो उसको समझा कर यहां ले आना अगर उसको टाइम पे लाज नहीं किया तो हमें इसको खोना पड़ेगा ए चंद्रा तू समझदार आदमी है तू यह काम कर ले यह कोई गड़बर नहीं देखो अगर तो इसे यहां Ugh लेके आयंक हैं तो यहाल करतेँ पता है यह लोग तेरी ना बोटी बोटी करके कवों को खिला देते एक बात अच्छी तरह से सुन ले आज के बाद इन में से किसी को घूर कर मत देखना पूची आओ आज में किसी से बात मत करना नहीं तो याद रखना आगे से माफी नहीं मिलेगी और देख क्या रहा है चले इसे मा माफी मांग रहा है नहीं माफी आप यह से मांगते हैं पैर में किरके मांग अब तुम उन गुर्णों के पास जाओगे और उन सभी इसे सौरी बोलोगे जिस्टू वोट आइम से अनिल क्या हुआ यह क्या बताओं लाइफ में पहली बार चिंदी चोल लड़कों से मुझे खुद ही जाकर माफी मांगनी पड़ी और यह सब मेरे बाप के वज़े से हुआ वो मेरा बाप गांधी बादी है ना अपने बाप में नाराज मत हो उन्होंने तुझे कितना रिक जिन्दगी में जो भी बुरवक्त होता है उसे भूल जाना चाहिए और खुशी-कुशी जीना चाहिए भाईया जल्दी आ जाओ ना बहुत लेट हो रहा है केक काटना है हमें कमान अनील आज तेरा बर्थ रहे है प्लीज भी हैपी और गुस्सा करना छोड़ और आज के ब लुक ना प्रिया ने वाली है थोड़ी दिर वेट कर लेते हैं ओ प्रिया कर रहा है मेरा दिल कहता है वो जरूर आएगी मैं बोल रहा हो ना वो सब को चक्मा दे रही है उसका इंतजार मत कर वो नहीं आने वाली है अनील आज तेरे लिए इतने लोग जमा हुए ताकि तेर प्रिया के इंतजार में बैठा है ऐसे में तो सब लोग तुसे नाराज हो जाएंगे तुझे डिसाइड करना है कि किसे टाइम दोगी ऐसे बात नहीं है दिव्या वो भी मेरे एक फ्रेंड है इसलिए ज़रा कॉल करके पूछेता हूं कि वो आ रही कि नहीं है लास्ट कॉल बाए रही कोफेज़ घॉके लेटर हम कि बाए दाइ लोग काले कंवे कोड बेकिन तेरी गर्रंड करा रही है कि अच्छा चाँ यार अनिल ने प्रिया को प्रपोर्स किया नहीं तो पिडापाजिश किया हनेे कि भी जलने की बूँ आ रही है इसके जलने की बूँ को चेकर करके देखना ही पड़ेगा मुझे अब भाई इसी जगह पर बैट कर हमारी महाम को दूद पिलाया करती दी और आज इसी जगह पर बैट कर भाई इसको कहते हैं ठंडा प्यार तो अगर इसी तरह टेंशन लेगा तो तो पागल हो जाएगा तेरी लाइफ बरबाद हो जाएगी लगता है वह रही है भाई तू खाली फोकर टाइम वेस्ट कर रहा है तू आज के आज उसे प्रपूस कर दे समझा तुमारी ये रोती सू समझा Hi Sandy Come Hmm, I have my cute lovely friend, honey and he is Sandy Hey Guy you are a friend good good Uhh Someone is a bit for me. I live Just go to your lovely friend. You can have a fun. Take it. Take it easy. See you bab. Bye बहुत थक गई हु मैं पता है क्या जहां पर पार्टी थी वह एरपोर्ट से ना बहुत दूर था इसलिए आने में बहुत देर हो गई और यह जो मेरा फ्रेंड है इसने कॉंप्टीशन मेरी बहुत मदद किये बिल्कुल भी अटिटीट प्रॉब्लम नहीं है लेकिन मुझे आज मेरा बदे है ओ सौरी डियर ओके लेकिन अब ही 11.45 तुम्हारा बदे कंप्लीट होने में अभी भी 15 मिनिट बाकी है ओके खुष अभी मराते है ठीक है ओ यह बात है तुम्हारी बेस फ्रेंड तुम्हारा बदे भूल गई तो गुस्सा हो ना बुद्धु मैं तुम्ह चल्दी से अपनी आखे बंद करो क्यों करो न जब तक मैंने कहूं खोलना मत अब आखे खुलो अब देखो अपना चेहरा तो देखो पता है इस फूल की तरह तुम्हारा चेहरा भी खिल गया है अब फूप मारो happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear annie happy birthday to you many many happy returns of the day god bless you love you annie प्रिया दरसल मचे तुमसे कुछ कहना है अनी मैं बहुत थक गई हूँ अब अस घर जाकर मुझे रेस्ट करना है जो भी बात है वो कल सुभा करेंगे तुम घर जाओ और अन्जॉइ करो अपनी गल्प्रेंट के सपने देखो जी भर के देखो ओके बाई गुड़ नाइंट अनिल मेरे एक हेल्प करेगा क्या करना है कल मेरे कंप्यूटर एक्जाम है हॉल टिकेट लेने जाना है है पागल हो किया मैच दिख रहा हूँ एटलिस ट्रॉप तो कर दे विव्या तुम जाने की बाद भूल जाओ आज सब बंद है और वैसे भी आज में बहुत बिजी अज बंद है अरे लेकिन मुझे तो जरूरी काम से बाहर जाना है लेकिन क्यों अरे वह सेकंड राउंड के लिए सैंडी ने फोन करके बुलाया है लेकिन अब कैसे जाएंगे माफी के लोगों ने बंद करवाया है मुझे तो बहुत टेंशन हो रहा है कैसे जाओंगी मैं तू क्यों टेंशन ले रही है मैं हो ना चल मैं तुझे अपनी बाइक से जाएंग कर देता हूं तैंक गॉड क्या हुआ क्या बात है मैंने ड्रॉप करने के लिए और उसे लेके चला गया अरे मैंने भी टॉप करने को बोला तो मुझ से का चाहिए थाइम नहीं है देख रहे हो नांथी वो मुझ से निम्मो से यहां तक कि आप से और सब से दूर होता जा रहा है सब उस प्रिया की बच् तो नहीं कर दिया मा यह तो प्यार की बात कर निम्मी निम्मी आइंदा से ये बात दुबारा मत कहना क्यों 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 ना कहूं मैं बोलने के बना के तो मत बोलना प्लीज कि अधिया है कि बंद के दिन तो सुकून से घर पे वैट ना डारलिंग ऐसे बंद के दिन लड़की को लेके घूमना ठीक नहीं है ना डारलिंग चंदो दबा दे दबाएंगे नहीं मारेंगे पिटेंगे नहीं डारलिंग ऐसा बड़े भाई का ओडर है सम पॉलिटिक्स प्रॉब्लम अगर ये कल नहीं आया होता तो तो आज इसकी क्या हालत होती मुझे पुद नहीं पता जाने दो रे अगर ये पक्का खिलारी होता त तो इसका कैरड़र ऐसा नहीं होता डार्लिंग है और है ऐसे गुस्षा क्या होता मारेगा लड़की के सामने मारेगा क्या डार्लींग मा इतनी भीड में नहीं अकेला अकेला मारूंगा तुझे डारलेंग पीछे पलट कर देखे बीना यहां से निकल जाए डारलेंग क्यों लड़की के सामने अपनी विजदती करा रहा है चुप चाप चला जा राइट लेके निकल जाए डारलेंग यही वो गुंड़े लोग थे वो लोग तुमें इतना भड़का रहे थे और तुम खामोश खड़े थे तुम जो मेरे साथ थे इसलिए अगर वो लोग मेरे साथ बुरा सुलू करते तो हां तो हाथ पाव जोड़कर तुमें छुड़ा लेता मतलब तुम फाइट नहीं करते यह साथ फिल्मों में होता है हां मैं क्या करूं बहुत ज्यादा टाइम हो गया है मेरे होते भी तुम टेंशन क्यों रही हो आव मेरे साथ कि यह आरे गार्डन में हेरो हेरों के वाफिक गाना गाने जा रहा है क्या भै अभी भी तु सुद्रा नहीं से आने है सुना यह चोटू को उडूड कर मारा है तुने बच्पन में कराटे सीखात है क्या बहुत नजर नीचे नीचे तुझे पहले वार्णिंग दिया ऐसे ठसक से मत देख समझा क्या बागल चंदू को तो जानता नहीं मामूली आज मी नहीं है वह अल्डेडी दो लोगों को टपका चुका है वह एक बात प्यार से सुन अबारे साथ प्यार मुहबत से रहेगा तो आप क्या हुआ मुझे इस बात का टेंचन है कि मैं टाइम पर शो में पहुच भी पाऊंगी कि नहीं तो मैं टैंशन हो रही है और मुझे खुशी किस बात कि आरे हाथ तो दे पापा पापा क्या हुआ आपकी गाड़ी लेके चले गए क्या कहा सच क्या रही हो पापा थैंक यू अनिल मैं चलती हूं ठीक है बाई बाई तुम्हें मालूम है गौवर्मेंट ने हमें गाड़ी ड्यूटी करने के लिए तुम्हारे बेटे को अपने गर्फरेंड को खुमाने के लिए नहीं नमस्कार साब गौर इपाल का काउंसलर हों माही गौर नाम है गेट डाउन खड़े हो जाओ मेरे कुछ आत्मियों को तुम्हारे डिपार्टमेंट वालों ने अरस किया है वो लोग दंगा फसाद कर रहे थे अरेश्ट नहीं करेंगे क्या मिठाई खिलाएंगे क्या साब चोटी सी रैली अरी का मतलब समझता है फस्ट आफ आल तुम्हें अंदर किसने आने दिया ध्यान से सुनो तुम में इसे किसी को नहीं छोड़ूँगा इस केस को मैं खुद ही हैंडल कर रहा हूं हाँ लगता है आप हमारे बैक्राउंड के बारे में जानते नहीं है आपने क्या में कोई छोटा मुड़ा आदमी समझके रखा हुआ है डिपार्टमें धिला कर रख दूगा अगर एक शब्दा के बोला तो हवालदार बाहर निकालो सबको खड़ा खड़ा देखके निकाल बाह अब ते सस्थी सम्झके निकालो निकालो in कर दो कि अनिल तुम्हें मेरे लिए एक काम करना होगा क्या इस चेन के गिर्वी रखने पर कितना पैसा मिलेगा आठ से दस अजार रुपए मिलेगा तो इसे गिर्वी रखोगे लेकिन क्यों वो क्या है ना निल मेरी जो कॉस्ट्यूम है ना वो बहुत ही चीप कॉल्स क्या है और वहां पर आने वाले सारे हाई प्रोफाइल के लोग हैं जो लोग भी उस शो में आएंगे ना सब रिच फैमिली से होंगे और अगर मैं अपनी चीप क्वालिटी की ड्रेस बहन कर जाओंगी तो अच्छा लगेगा क्या ओके बस आठ थाजर ना मैं लाकर दूंगा कि अधिया काफी लेगा रहा इतने सवेरे सबेरे कैसे आगया तुँ अवे क्या सबेरे हां दो पहर का वक्त हो चला है है मन्नु मुझे अर्जेंट में कुछ पैसे चाहिए है मुझे तेरे दोस्ते कुछ पैसे उधार मिलेंगे यह ब्याते पैसे नहीं लेना चाहिए दिन के लिए भी लिया ना तो मीट्रा चालू हो जाता है मन्नु कुछ भी हो जाए मुझे पैसे चाहिए तु समझता क्यों नहीं है वो लोग हलक में हाट डालकर पैसे नहीं होगा अरे मैं सब संभलोंगा मेरे पापा का कुछ परसनल काम है और वैसे भी मुझे कॉल सेंट ऐसा क्या जरूरी काम आपड़ा मुझे बहुत अर्जेंट है अगर मुझे पैसे नहीं मिले तो मेरी इज़त मिट्टी में मिल जाएगी मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा तुम जाकर मेरी सिफारिश करो न ऐसे भी क्या तुम्हें इमर्जेंसी है वो भी मैं किसी को बता प्रॉब्लम तु नहीं होगी नहीं लो थे और दिव यो और ग्रेट फ्रैंड शलता हो आं नील क्या हो तुम जरूरी काम के लिए यह ले जा रहे हो ना हां कसम से इससे तुम्हारी प्रॉब्लम सौ्भ हो जाएगी ना प्रॉब्लम सौल्व हो जाएगी अरे मेरी पैसे का अरेंजमेंट हो गया है तुम जल्दी से मेरे पास आजाओ यह लो तुम्हारे 8000 रुपए रख लो अनिल मेरी बात सुनो तुम जल्दी से घर चले जाओ तुम इतना टेंशन क्यों ले रही हो कुछ गुंडे तुम्हारे घर में जबर्दस्ति कुज गये हैं तुम्हारे ममी पापा की साथ मार पीट कर रहे हैं इस तुम्हारे मेरी बात सुने पानी पीटिए अब पानी पीविए पहले अध्यार नहीं से पानी पीडिये पहले मुझे होस्पिटल ले जाने की कोई दर्वत नहीं है ऐसे बेट्रे को चरब देगर ही मैं सजा भूगत रहा हूं अब उपर वाला और चुबी सजा देना चाता मुझे देदे मैं सब भूगतूगा सुनिए हाथ अठाव सुरी यार बहुत सारे लोग थे हम लोग यहां नहीं थे कौन कौन आया था माही के लड़के थे बबलू रेंगू कैटू पूरी की पूरी टीम आये थी भाई तुम्हारे पापा ने माही को पुली स्टेशन से धक्का मारके बाहर निकाला था ना उसी का बदला लेने के निनाक्षी पापा को हॉस्पिटल लेके जा बेटा कि अने लिए अने लिए अने लिए अने लिए अने लिए पीछे की तरफ मार्केट पे चलते हैं जहां दिखेंगे वहीं काट डालेंगे सालों की कि चोटे वसा हल्डी में तेरा कोई फ्रेंड है ना हां मुसा है ना उनके पास खुद का हथियार है ना हां है ठीक है उसको इनपार्म कर यह अने लिए अने लोगाई लेगा आधिवा धायल्यट कल चलते हैं तुम लोग उदर से आओ देख मेरी बात ध्यान से सुन मेरे से गुसा कंट्रोल नहीं होता बोला ना कि मेरे से गुसा कंट्रोल नहीं होता तो मैं क्या करो इसके लिए रहे मैंने तरह भाई को मारा तो उसके पेर पे गिर कर माफी मांगा न और तुने मेरे पापा को मारा है तो अब तू इजज़त से माफी मांगेगा दुश्मनी यहीं खतम हो जाएगी बच्पन से इसी लाइन में पला बढ़ा हुआ और तू मेरे को माफी मांगने को बोल रहा है देख इज़त से यहां से चला जा नहीं तो तेरे को दो ठूकड़े कर दिन जा हेड़त से वह зал ढ़गे कर दो नहें खिया झार को हो बो को हुआ्या पाइ से कर दो कर दो अम आह है कर दॉआ घू़त से भाटना कर दूत से बड़र दो बझा है कर दो दोके पैंप से एतना से ख़व रहा है हाव दोगinement कर दो? कर दो है हाचा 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 हाच dah और फट और ऑज़ इड़ और अज़ और अज़ वबस वज़ और आ हाई पक पवभर खर अज़ और आ हाई है है हुआ है है हुप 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 दियर हाइ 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 ह Luk अ ह अ ह ह away अ ह ह है मुन्ना है मुन्ना है क्या किया मुन्न तुन्हे चल निकल जल्दी हां से चल जल्दी हां से है अवे गटार से मारे कि क्या सुरद थी टारे मुझे वोडेंचन नहीं है भआई अब और उसके आदमी को मारा और चंतुर बेचने वाला नहीं है कर दो क्यों है काट देनेगा चलिग Shaloku हाँ अनिल प्रिया टेल मी बैग न्यूज एक गरबड हो गई यार क्या हुआ आज सुबज जो पंगा हुआ था उस चक्कर में एक बंदे का मर्डर हो गई यार ग्राल अनिल यह उस मेरी निकीए लेकिन अभी वह मरा नहीं है जिन्दा है मैं क्या करूं जास में नहीं आ रहा है अब कल दो तो पहते जाकर पुलिस में सरेंडर कर दो में हैं चोटे मैं अपने आपको तुम में से किसी का भी नाम नहीं लूगा तू अपने आपको शरेंडर करेगा और अपन बाहर खाक्ठाग स्था नहीं है औरכं पातव स्थाल क्या मंजुलनात क्यों इतने टेंशन में बैठे हो बादा नहीं क्या पुरा वक्त चल रहा था कि उन लोगों से गलती हो गई मेरे बैठेने ऐसा क्या क्या है जिसकी शिफारिश लेकर मैं जाओ मैंने जाओगा वो एक कुंडा है उसके लिए शिफारिश का रहेगी ये मेरी इज़त का सवाल है भाई इस तरह टेंशन लेने से कुछ नहीं होगा अभी तक तो थर्ड डिगरी इस्तमाल कर रहे हैं शाम त हम लोग क्राइम कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं और एक तुम लोग हो कि हमें क्राइम का साथ देने के लिए मजबूर करते हो तुम लोग पुलस वाले हो क्या इस तरह के काम करने के लिए हम लोग हैं इस तरह से बात परती ही जाएगी तुम लोग कुछ करोगे तो वो लो कि यह तुम लोग कोई ऐसे घर में क्यों गुच रहो हूँ दार्लिंग बबलु को कोई भी खिलाडी मारता तो चल जाता लेगन यह एलबोर्ड कोन है क्यों तुम लोग उसको बुला दे आखरी बार उसकी शकल देखकर उसको हमारे पास बेच देना बाद में तू देखनी प जाएगी समझ गया ना जल्दी बुला लेना मैं तुम लोगों से हाथ जोडता हूं मैं चला जाओं क्या चला जाओंगा हां बोलो भाई अरे असब क्या नाटक लागा रखा है तेरा नाटक का बंद होने वाला पता मेरेको बार बार तूस पुलिस वाले घर में क्यों गू मैं उसे नहीं छोड़ूंगा तू पीया हूँ है क्या नहीं तू सच बोल रहा है थोड़ा सा तुम लोगों के पेट में थोड़ा सा गया ना तो आगे पीछे कुछ दिखाई नहीं रिता जांग का मास पूरी तरह निकाल के लेफ लेक स्क्रैप किया है हाथ भी तोड़ द नहीं है ट्रेनिंग देनी पड़ी उसको मेरे हिसाब से दो दिन का गैप दे तू फिर यह खुद बाखुद हमारे हाथ में आ जाएगा जब एक बार आ गया ना तो वहीं पर खतम कर देंगा उसको मेरी बात सुन तू वहां से वापस आ जा तेरे भाई की आलत बहुत जाएगा अगर वह हमको नहीं मिला तो इस एरिया के लिए हमें और कुछ करना पड़ेगा तुम्हारा घर जला देंगे तुम्हारे घर को राख कर देंगे वह एक किसी रड़की के साथ भी घूमता है उसका भी काम तमाम हो जाएगा समझ गया है ना चंजा ह में तोफ खाएगे हाएगा उपक्न कर दो चक्ता है तुम्हारे सी में अवहार सुम्हारज में जाएग यह भी तू ला के घर में रख लिया है देखा क्या हुआ क्या हुआ तुम्हे बोलो लो कुछ इस सब तेरी वज़े से हो रहा है आखे खोलो क्या हुआ मैं अपने आप से नाराज हुआ पापा ने इतनी बड़ी तलवार मेरे हाथ में देखी तब से गिल्टी फिल कर रहा हुआ है जो हो गया तो हो गया पास्ट इस पास्ट अपने फ्यूचर की बारे में सोचो मिस्टेक रिपीट नहीं होनी चाहिए ये डिसाइड करो अपने गुस्से को काबू में रखो और कोई अच्छी से जॉब ढूनो तुमने जो किया उसका तुम्हें पच्टावा हो रहा है ना नहीं प्रिया देखो तुम मेरी बात नहीं समझ रही हो अनी प्लीज कंविंस मत करो अगर तुमने गलती की है और तुम गलती नहीं मान रहे तो इन बातों का मतलब नहीं तुम मेरी बात मानते हो ना मानता हूँ तुम मेरे साथ Bombay चलो क्या Bombay पर क्यू जब मैं कॉम्पीुटिशन जीतूँगी तो में बहुत बड़ी स्टार बन जाऊंगी मेरे स्टार बनने के बाद मेरे बिजी शिडील को मेंच करने के लिए कोई ने चाहिए होगा थो हम साथ काम करेंगे बहुत मज़ा है तुम्हें किसने बताया पुलिस वालों ने वो कैसे यह क्राइम की दुनिया बड़ी अजीब है यहां जो कीमत पानी की है वो खोन की नहीं जो कीमत नाम की है वो आदमी की नहीं जो देश की है वो यहां किसी का कोई भरोसा नहीं पुलिस के खेल की कोई लिमिट नहीं है प्र अनी तुम मेरे साथ चलो यहां पर तुम्हारी लाइव बरबाद हो जाएगी अनिल अपनी जान बचाने के लिए यहां से भागया लोग ऐसा सोचेंगे तो क्या हो अप्रिया तुम्हारी खातिर में जरूर आऊंगा थांक्यू हां कल मेरे परफॉर्मेंस है दांच शो है हुआ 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 ह हुआ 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 हु कि यहाई कैसा लगा मेरा परफॉर्मेंस डबा परफॉर्मेंस यह क्या है प्रिया तुम इस कैबरे डांस के इतनी दिन से महनत कर रही थी हाँ कूल तु अभी भी गलत रास्ती पर खड़ा है अब अच्छे रास्ती पर आ के देख कहीं भी खड़े रहने दो लेकिन हमारे वाट अनी तुम्हें मेरा ड्रेस पसंद नहीं आया ले विट एक काम करती हूं अगली बार मैं ऐसी ड्रेस पहनूगी यहीं सिर्फ ड्रेस की बात नहीं है तुम्हारा खाब्तुम्हारे सपने मुझे कुछ भी पसंद नहीं है आपर से बॉंबे जाने के बात कर रही हो, मुझे बहुत डर लग रहा है, तुम इसे विए बात को समझने के कोशिश क्यों है? कि अमान, तुम इसे अमोशनल मत बनो, यही मेरी दुनिया है, मैं ऐसे ही रहती हूं, इन सब बातों के अलावा, तुम्हे कुछ और भी कहना है? कि अमें आए, मझे प्राफोर में? कि नहीं उक्का है. म्मों इस रहना है, मुझे के बात कहना है, कंचे के बात बने पुर्फिजेंन करिगा प genome, इस जए вопросы ने कोश मरेकरेप मानılar. ne इस निए पात करने की तुम्हेड नहीं है क्या तुम्हें ठांट करनी है क्या तुम्हें बात करनी कि तुम्हें पट पंब हdollar प्रद आठिक जिस पर तुमने हहांद टाय पट ग 만들 भी हो और यह कज श्रुसी बोलो प्रषंष नि चुम्हें बात करनी हैं अबretched वह प्रते अबोड काई दो में आपर जब रहा झाल यह जब बात फिर चेंगा के लिए कि आपके इसके मैं के आते जहें आपक टा था लेकिन यह वन में इसकी कि अपनेखे वे प्रिया अ काल फर यह अन्य बात फिर नहीं क्यों प्रिया मैं तुम्सिक बात बोलू जबसे तुम्ędzie पिता का अंतिम सस्कार करके आये हैं उसे लेकर अब तक तुम्हारी आँखों से एक कत्रा आंसू भी नहीं बाएैं अरे ये तो बहुत चोटी सी बात है प्रिया, यहाद कि तुमारे चेहरे पर जरा सा दुख भी निजर नहीं आ है, वो तुमारे पापा थे प्रिया अनिल, जिस दिन मेरे पापा ने मेरी मा को जला कर मारा था, मैंने उसी दिन डिसाइड कर लिया था, कि वो मेरे पिता भी कहलाने के लाइक नहीं है, और ऐसे इंसान के लिए आखिर मैं आसू क्यों बहाऊं। सही का, तो फिर, मैं किसी और पर डिबेंड तो हूँ नहीं, तो मेरी जिन्दगी का जो भी फैसला है, वो मुझे ही करना होगा, और परसों जो कॉम्प्टीशन हुआ न, उसमें मैं फरस्ट आई, वीनस कंपनी ने मुझे ओफर दिया है, मैंने उसे एकसेप्ट कर लिया, पत है अनिल, इसके लिए तो मैंने दिन रात महनत की है अनिल, और यही तो मेरा सपना था, मेरा सपना हखीकत में बदल रहा है, और अब मैं लाइफ मोगिक हो जाओगी, तुम तोㅠㅠ सटैप्प्र हो जाओगी लेकिन मैं तो, फेल हो गया न, प्रिया, कम से कम एक बार घॉर से सो को और लेको जाएगे अनिल तुम्हारी लाइफ तो सटल हो जाएगी प्रिया पर मेरी लाइफ क्या होगा प्रिया अगर मैं कहूं तो रुक जाओगी सौरी निल मैंने इस बारे में सोच समझ कर फैसला किया है तुम यह क्या अब अगर भगवान भी रोकेंगे तो भी नहीं कि अनिल तुम्हारी फ्रेंड स्टार बन रही है तुम्हें तो खोश होना चाहिए कम ओन यार कल शाम को मेरी फ्लाइट है मुझे एरपोर्ट छोड़ने आना पड़ेगा ओके अनिल मेरी इस काम्याभी में तुम्हारा भी बहुत बड़ा योगदान रहा है आम रेली ग्रेटफुल तु यू अनिल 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 यह नोववा के पीछे काड़ी रुखना हाई हाई अनिल मैं अपने फ्रेंज के साथ जा रहे हूं तुम चले जाओ ऑके बबाई आम सू स्वरी अगोट लेट चोटे सब बरबाद हो गया चोटे वो हर वक्त मेरा गाल पकड़कर आई लब यू बोलती थी चोटे लेकिन आज तो वो भी नहीं रहा उसने मुझे इस लायक भी नहीं सब्जा यार वो तिन मुझे बार-बार याद आता है जब मुझे वो आई लब यू आई लब यू बोलती थी यार लेकिन आज कुछ भी नहीं रहा क्या बताओ यार एक टेक्सी ड्राइवर की हैसेत रह गई है मेरी वो मेरी लाइफ से चली गई कुछ समझ में नहीं आ रहा है जोटे मैं मजाग नहीं कर रहा हूं मैं सीरसली बात कर रहा हूं तु कहां है जल्दी से आजा वो लोग मोहन सर को मार डाले हैं उन सालोग के दिश्वनी मुझसे थी यह वजह उनलोगों ने विचारे मोहन तुम्हा डाला हूं कि सुना है प्यार तो प्यारा होता है पर वो तो मेरे प्यार को ही ठुक राके चलीगा जाए तुम लोगों ने क्या सोचा था तुम मेरे साथ उंशारी कर लोगे हैं करना चाहता है नहीं चाहिए यह सब मैंने तुम लोगों की पेल इसलिए नहीं करवाई थी कि तुम लोग यहां वहां मस्ती करते फिरो यह तो मैं नहीं जाता हूं रहे कि तुम्हें कैसे फासी से बचाया जट्टाप काली लेकर निकल जाओ नहीं तो यहीं पब्लिक में मारूंगा तुम्हें दिव्या मैं भी आई में आई एक निए ट्रुटिंग औरी देखो प्रीया मैंडमी चलो हुआ में अो क्यों भाई, तुम तो अनिल को ही फसाने चलेते हैं? क्या बात कर रहे हो बॉस, वो पागल है जिसने पुलिस को इंफरमेशन दी थी ये उनका कर्तव्य है, मौका मिले तो दुश्मन को भी आगे या पीछे से उड़ाना ही चाहिए लेकिन जनता हमारे साथ है, पुलिस हमारी जेव में है, ऐसा बिल्ड़ अप दे रहे थे ये खेल का है भाई? किस पर यकिन करेंगे बॉस, सामने तो सब अच्छे रहते हैं, पीट पीछे उकाद दिखा देते हैं वो कुछ ज़्यादा ही पागल हो रहा है ज्यादा नहीं, बहुत ज्यादा हो गया है इसके लिए मैंने उसके साथ डील फिक्स किया है ऐसा लगता है, उसके साथ रहते रहते पूरी फिल्डिंग बिठा रखी है मैंने उसके लिए जो फिल्डिंग बिछाई थी उसके बारे में उसे पता चल गया था और वो छुपके पुलार में बैठा है लेकिन ये उसके लिए बैट टाइम है क्योंकि उधर मेरा दोस्ट जैक्शन रहता है और उधर के सारे लड़के आधे पागल होते हैं आज तो उसकी सुपारी फिक्स है अरे हम लोग पहले ही एक टेंशन से अभी तक बाहर में निकले हैं इसको एक और टेंशन चाहिए बोलो एचोटे अगर वो मुझे मारता तो कोई टेंशन नहीं होती साला मुथ पे गोली चलाता तो भी सेहन कर लेता लेकिन वो प्रिया पर एसिट फेकेगा ऐसा कहके अपनी जिंदगी में सबसे बड़ा मिस्टेक किया अरे उसने सिर्फ बोला फेका थोड़ी ना हो सकता हूँ तुझे डराने की बोला हूँ डराने की लिए सही लेकिन बोला ना अकेला है कर क्या रहा है वो फूल टाइट यह पैसे पगड़ किसी को बता रहा नहीं हाँ यहां से निकल ले अनेल कर दो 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 कि नाई डार्लिंग मैं यह फील्ड छोड़ चुका हूँ गाओं में सेटल होने वाला हूँ जमीन देख रहा हूँ लाइफ में कभी तुम्हारे रास्ते में नहीं आओंगा डार्लिंग अब गुंडा नहीं किसान हूँ मैं काम हो गया हाँ हो गया अभी अभी मिली जानकारी के मुताबिक पोलार के करीब एक गाम है के एक लड़के का खुन हो चुका है उससे मार कर एक ग्रूप के लड़के यह साबित करना चाहते हैं कि वह भी किसी से कम नहीं है अनील अनील पूरे बैंगलोर को हिला के रखा है बहुत से बैंगलोर का उसके साबने जो भी आएगा उसका यही आलोगा बचेगा नहीं कोई पागलाती को छेड़ने की कोशिश नहीं करना होश यार सुन लिया तुम लोगने वो लोग कितने पानी में खुद अपने बारे में बता रहे है मेरी समझ में यह नहीं आ रहा है फिर तुम उससे क्यों मिलना चाहती हूँ नहीं सर वो बहुत ही अच्छा लड़का है यह तो दिखाई दे रहा है कि वो कितना अच्छा लड़का है इन सब के बाद भी कहती हूँ अच्छा है पर मैं आपको बता दूँ कि मैं उसे 20 सालों से जानती हूँ अज़ा नहीं करता रॉबरी नहीं करता देखो बेटी तुमने एक मिडर क्लास फैमिली में पैदा होकर इंट्रनेशनल लेबल पर नाम कमाया है सम्मान अच्छीव किया है हैट्स आफ तुमने इस देश का नाम उचा किया बेटी तुम जिसकी बात कर रही हो कुत्ते की मोत मारा जाएगा एक दिन देखो बेटी मैं तुमसे रिक्रेश्ट करता हूँ कि तुम उससे कोई वास्ता मत रखो तुम अपने मंजिल पर ध्यान दो ये अनिल कोई मामूली गुंडा नहीं है पुलिस उसके पीछे पड़ी हुई है इसके कहानी किसी माफिया डॉन की जैसी है और वो जिसे चाहता है उसका नाम अगर आप लोग सुनेंगे तो चौक जाएंगे उसके प्रेमी का दूसरी थिसरी कोई नहीं वो है हमारी बॉली वुड की सबसे बड़ी स्टार प्रियांक का ये सब क्या है दिव्या टीवी पर जो भी बगवास दिखा रहे है क्या वो सच है ये बिल्कुल सच है वो तुमसे प्यार करता है लेकिन उसने मेरे सामने ये सब क्यों नहीं कहा जान से भी जादा चाहता है तुम्हें मेरी समझ में नहीं आ रहा तुम्हारा मतलब क्या है वो ये सब कहने से डरता था अगर उसने इजहार किया और तुमने हान आ आ कही तो इसलिए उसने नहीं कहा मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा मैं बहुत कंफ्यूज हो रही हूं अनेल अगर मुझसे प्यार करता है तो उसका इस मुकाम तक पहुचने से क्या संबंध है संबंध है प्रिया तुम्हारा उसको छोड़कर मुंबई चले जाना मेरे बड़े भाई की मौथ होना इस बारे में तुम्हें बिल्कुल भी जानकारी नहीं थी पूरे कॉर्टरस में मातम का माहौल चाह गया था सभी लोगों का ये मानना था कि वो तुम्हारी वज़े से गुंडा बना एरिया के किसी भी लोगों को ये पसंद नहीं था कि उनके बच्चे अनिल से मिले अनिल जहां भी चाता था कोई भी उससे बात नहीं करता था और उसी बीच अनिल को गुंडे लोग मार देंगे ये न्यूस पैल गई थी नहीं छोड़ोंगा मैं उन कमीनों को छोड़ोंगा नहीं वो लोग इसी बात का इंतिजार कर रहे हैं कि हम लोग इस कंपाउंड से बाहर कम निकलेंगे अनिल अगर तुम्हारे पापा उन लोगों अब तुम बोलो तुम्हारा डिसीजन क्या है उस पागल के अपोजिट में कोई है क्या अरे है ना एक तो उससे भी बड़ा पागल है एक दम संकी नंबर वन अगर तु बोलेगा कि तुम उसको मारने वाला है वो तेरे को भी सपोर्ट करेगा एक बार मुझे उससे मिला द अगरे वागे के लोग कहां गए बता नहीं भाई लगता है ट्राफिक में फस गए वह अपनी तरफ ही आ रहा है इसके मरने का टाइम आ गया है लड़के लोग को बोलते है रहे हैं हलो हाँ दोस्त बोलो है हाँ हाँ अरे पराने दोस्त बोलाएंगे तो आना भी पड़ेग ना वह बाहर मेरा इंसजार कर रहा है चल उसके साथ कॉफी भी कर लाएं नमस्कार भाई यह कौन है रहे ओ पुलिस वाले के बेटा है गलती हो गया अरे गलती किये तो घर पर बैटना चाहिए था ना तुझे यहां पर क्या कर रहा है गलती किये तो अब भुक तो नहीं ब हाद पने फिर गव कर दो अब तो अब चुआ, अबुआ यह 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 देखो बेटा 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 क्या बाई क्या हो रहा है पूरे शहर में अनील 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 हाइलाइट हो गया है आपकुछ लोग है क्या वह ऐसे भी वह जिस तरह से मरा है अरी यह तो कुछ भी नहीं है मेरी नजर में उसकी मौत इससे भी जादा बत्तर होनी चाहिए थी फरान तू यहां बैटकर दारूपी दिमाग मत खराब कर बाई किचा भी दे कहां जा रहा है आइटम से मिलने जा रहा हूं क्यों जा रहा है मेरी मर्जी वहां जाने के लिए यहां से 30 किलोमेटर का डिस्ट्रेंस है 30 किलोमेटर या 30 किलोमेटर सब नजदीक है लेकिन वह इतनी रात को बाहर आएगी क्या मैं एक रिंग मारूंगा ना वह सब कुछ छोड़कर चलिया धरवालों को मालुम नहीं पड़ेगा वो करते हैं वह यह सब नहीं सोचते जिनगी में प्यार किया है तो नभाना पड़ेगा अब तु कुट्ता बोल या जोचाहिए लेकिन यह सब करना जरूरी है क्या अब जब सब प्यार कर सकते हैं तो मैंने प्यार कर लिया तो कुन सा गुना कर दिया अभे मेरी बात सुन तलवार पकड़ने वाले को प्यार नहीं करना चाहिए यही अपनी पालिशिये संजा चोटे कहां जाएंगे जहां बोल मुंबे वहीं क्यों प्रिया उसकी बहुत याद आ रही है चलना मुझे उस है जाए चल चलो अपने अरपने कर जांसंँ दो को और चाहुं है पसे कि पुषटाश करने का ये कोई तरी का रही है को लो doc मैं से एंबी आ पढ़ा रही हूं यह थार्ड क्लम बॉल्तका नहीं ठीके मैंने कितनी बार कहा है बताना निल का है लॉट नमबर थार्ड पर टोर नमबर 11 तरह साथ वहीं पर चले तरह का है तरह करने की दरूबत नहीं है बच्चे पैदा करने काफी नहीं है उनको संसकार भी देने पड़ते हैं कि चाते ओ दो बडडर किया है तेले बाप ने बच्चे है इसे कुछ नहीं पता इसे मंद पारी ये वेच्ची है और तू किस्टी बड़ी है क्या लगती है इसकी क्या निए पटा चलता है कि तुछ बता ने क हैं मुझे नहीं पता कि कि दुनों भूफ फोले के लिए लिए तयार नहीं है चल बता तो फोटो मिले यह यह लड़की है लड़का तो बहुत स्मार्ट है अगर मिल गया तो रात भर धोएंगे इतना मारें दोएंगे कि उसको छटी का दूद्याद आजाएगा एक बात अच्छी तरह जान ले उचे तुम्हारा बेटा चाहिए कल सुपर तक अगर तुम्हारे बेटे ने आने में आखा सरिंडर नहीं किया ना तो तुम सब के सब किसी केस में अंदर हो जाओगे समझे और तुम लोगों को भी उसके बारे में कुछ भी पता चलता है तो ह हम सब कर दो कर दो दिए प्राइब रहाँ कर दो प्राइब कर दो अजय कर दो है यह तेडर उसको देख रहे वह तेरी बीवी है क्या नहीं भाइसाब वो मेरी दोस्त है तेरी दोस्त है हमको फोलू सम्झाया जाओ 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 एक बार देखिया जाए जाए बाइसाब कि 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 गेट वॉक्ष्टिक रोडिंग डिमीजेटली ऐस मैं मेरी प्यारी मिनाक्षी और मेरी प्यारी बेकी नहीं देख सकता नहीं देख सकता मैं यह सब अपनी आखों से नहीं देख सकता यह सब देखते हुए मैं तुम लोगों के बीच नहीं रह सकता जब तुम लोगों को पता चलेगा कि मैं आद पात्या करने वाला हूँ तो तुम लोग रोगे वो भी मैं नहीं देख सकता इसलिए मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ मैंने एक बेटे को जरम दिया लेकिन उसकी सही परवरिश नहीं कर सका यह सोचकर बहुत दुख हो रहा है मैं बाप कहलाने के लायत नहीं कल सुभब पुलिस आएगी वह हमारा क्या हशर करेगी वह भी मैं नहीं देख सकता मुझ सब सेरे हाँ क्लगते ही नहीं है नहीं हम जटो को मड़ pastors दूर के लाहीं जानता हूं कि तुम मुझे मां का सिरे मुझे मुझे का बेटी वो कुछ ऐसा ही कदम उठाएंगे क्योंकि उनका दिल मौम की तरह कॉमल है और उनका नालाइक पेटा उनके दिल को समझ नहीं पाया मा मुझे पापा चाहिए मुझे पापा चाहिए मुझे पापा चाहिए मुझे पापा चाहिए मुझे माफ खर दो म मार मैं यह सब क्या कर दिया मा मैंने ये सब क्यों किया यह मुझे भी नहीं आरा है लकिन मुझे गल्दी का अशास हो कि है मार्म आर लाइए मैं सब कुछ निक कर दूंगा मैं सब कुछ रिख कर दूगा बस्तु मुस्से बात करमा मा मुझसे बात करमा थो ऐसे चुप मत मैड मुझसे बात करमा मुझसे बात करमा अब हालो पुलिस कंड्रोल रूप हुआ हैं वाव वाव वह वाव वाव वह वह थे इसको बीने के जा चौड़ देजी तो नहीं क्या सोचा था तेरी कुण्णागर्दी से हम ढर जाएंगे कि इस पूरे इलाखे में कितनी गलिया है रहें बारा गलिया हैं हर कली में इसकी पाराद निकालो अधिया करहा है यह बढ़े करें पिल्ड़ था इस अधिस अधिए पार स्वाइए यह सब देगे साच की ऑंप आढ़े ज़े ज़ने लें आइए ओम सुट्रे प्रतित था इंग जाए नीच अजी ए अनील lorsque już कर देख क्या रही हो अलब करो इसको यह चल को दूसरा जा के देख लेगे इसके साथ रहेगे तु तु भी अंदर जाएगी अधिर को बतारे लाओ बाप उसका दिल बड़ा मूम का है वो बिल्कुल सच्चा प्यार करता है वो सच में हीरो है सच कहता भाई फूरे बैंगलोर के अंडर वर्ड में बॉस तो आने लिए है शो करो भाई वो कोई नशावशा नहीं करता सुनो इसके अलावास में कोई एब नहीं था कि वो एक लड़की से डीपली प्यार करता था औ पूरे शहर में आतंग फ्लाने वाला बस एक ही लड़का है सलाम भाई भाई रियाज बैंगलोर के गंधी नगर में मुस्लीमों को सपोर्ट करने वाले इनके सिवा और कोई नहीं है और यह हमारा साथ देंगे हमारे खिलाफ नहीं रहेंगे मावली गाओ में अशुक नाम का एक लड़का है पूरे पंगलोर में बहुत फेमास है वह देखो अभी मैं लड़ाई जगने से पक्कर बोर हो गया हूं मुझे इन चीजों से कोई फार्क नहीं पड़ता और मेरी दुश्मनी उन लोगों से खत्म नहीं हुई है और अगर क कुछ करना चाहते हो तो तुम्हारा फुली फाइनेंसली सपोर्ट करूंगा तुम फ्रेंट पर रहो मैं बैक में रहोंगा अनेल यह शंकर भाई मैंने तुम्हारे बारें बहुत सुना है मैं खुद तुम से मिलना चाहता था मैं दोस्तों के लिए जान दे सकता हूं और व तुम्हारे ने ऐसे स्थिति कर दिया नहीं कि अपनकी इज़्जत का कच्छरा हो गया पूरा संद्ध कि ऐसा क्यों बोल रहे हो जो टाइम चल रहा है उसे चलने दो अगर टाइम उल्टा हो गया तो हम लोग भी उल्टे हो जाएंगे डार्लिंग कहिए कैसे आना हुआ क्य क्या बोलूँ उनके जाने के बाद सब विक्खर के रहे हैं आप लोगों के अलावा हम लोगों का अपना कौन है शरोजा हूँ कोई क्या कर सकता है हम सब अपना अपना नसीब लेकर आए हैं आप बैठी मैं कुम-कुम लेकर आती हैं सुनो मैं अब कुम-कुम लगाने लाइक नहीं यह आप क्या बोल रही है वो आप लोगों को छोड़ कर गए हैं इस दुनिया को तो छोड़ कर नहीं गए हैं मैं उनके मैं जानती हूं वो अपनी इज़त खोकर जीने वालों में से नहीं है हम लोगों को मजधार में छोड़कर जिनने के लिए वो नहीं गया है मैं जानती हूं चलती हूं बेर ठीक है अपना ख्याल रखिएगा अच्छा बेटी चलती हूं हां माँ चलती हूं बहर है है और यह यह नहीं है और वहां ने अगहर खरीद लिये हैं लेकिन हम तुम्हारे दोस्ती जिन्दगी भर याद रखेंगे हैं अनील मेरी पापा का ट्रांसफर हो गया है और हम लोग वही जा रहे हैं पता नहीं दुबारा मुलाकात हो गया नहीं बट आज़ फ्रेंड मेरी तुम से एक रिक्वेस्ट है तुम पहले जैसे अनील बन पहले प्लिकत हैं और माँ भी काम ढूढ़ रही है है ने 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 उन्हें काम करने के लिए मत को मैं पैसे भीजूंगा बह्या वह पैसे माहां नहीं लेगी लेकिन भाइया आप मुझे प्रॉविस करो कि आप आगे से कोई गुणा नहीं करोगे ऐसा मत बोल मैं कोश देश्ट करेंगी है तुम उसे नाराज होकि नाराज नहीं हूँ जील के बाहर अगर कोई तुम्हारा इंतजार कर रहा है तो वो है यह दिव्या तुम शत्रंज का खेल खेलती हो ना तुम बहर आओ फेर मैं तुम्हें बताती हूँ तु ये कितनी बार बोलेगी बस करना अरे हां तेरी चैन मैंने गिरवी रखी थी ना तो तुने मा से क्या कहा मैंने कहा चैन गूम हो गई और मा को तो तुम जानते हो ना उसने अच्छे स तक नहीं लेने पाली चेन चोड़कर तुमने मुझे और क्या दिया है वो सब तुम्हें बाद में मालूम पड़ जाएगा ठीक है अब मैं चलती हूं अनिल इस ड्रेस में मैं कैसी लग रही हूं बिल्ली लग रही हो पूरी क्या कहा तू चुडीदार सलवार में बहुत उच अपने लड़कों को इकठा कर और जाकर उसको तोड़ डाल समझा क्या पांस लाख रुपए कम नहीं होते हैं तुम जो बोल रहो ना वो किसे हद्दक सही है लेकिन जब साले अनिल को देखता हूं ना उसे तोड़ने का नहीं गोद में लेके प्यार करने का दिल करता है क्या का में बाई जो का में बोलो ना बाई अनिल का गेम बजा के उसे ऊपर पूचाना है क्या भाई क्या हमारे जैसे की वो सब्सक्राइब कर सकता है ना वहाँ ज्दाने में ज्यादा नहीं तीन-चार महीने में बाहर आजाएगा फिर सारा मैंटर फिक्स हो जाएगा लेकिन मैं तुमसे साड़े आठ महीने का वक्त मांगता हूँ क्योंकि अभी उसका कोई कुछ नहीं कर सकता तो ठीक है फिर उसे किसी तरह बाहर निकाल अरे वह बाहर आकर हमारी गेम बजा देगा उसे अंदर ही रहन दे इसे लिए बोल रहा हूं डार्लिंग किसी तरह से उस सब्सक्राइब की होके वह बॉंबे में नाम कमा के आ रही है लेकिन ये बात वो लोग नहीं समझेंगे और वो लोग उनके चेहरे पर ऐसे फेकने की बात कर रहे हैं आप उनको बचा लो भाई मैं आपको यही खबर देने आया था चलता हूं भाई चोटे वेल का इंतिसाम करवाओ प्रिया तीन दिन के लिए यहाँ आ रही है हमें उसे प्रोड़क्शन देना है कि वैसे आपके पती को क्या हुआ था उनको जॉंडिस हुआ था और आपका बेटा उसका उसका एक्सिडेंट हुआ था आपके पती की जगा आपको नौकरी मिली न हाहा और क्या कर ती बेटी काम करें यह मुझे अच्छा नहीं लगता बहगवान सब ठीक कर देगा अपनी ब प्यार नहीं हुई मुझे ये बसंद नहीं है यह तो क्या बॉल रहे हैं उट डुकु यह सब॥ता तू exist और प्यार करती है क्या वह तो कौन है वो अनील था टुजह प्यार करने के लिए वही पापी सब करते आज की बात तुम इस घर में उसका नहीं लोगी वरना मैं तुम्हारा गला दबा कर मार दूंगी चुप चाप चल कहाना चल। करें दिश्ट करें नहीं बेटी नहीं बेटी नहीं कभी नहीं समझा अन्ना आई कभी मैरे प्यार को सबच पाई पाउगी बचा एंगेला चोड़ दो मा मैं मरना चाहती हूँ नहीं बीटी ऐसे पागल जैसे बातें नहीं करतें मैं यह सब तुम्हारे भलाई के लिए कर रही हूँ पुलिस और गुंडे उसे मार देंगे सब उसके पीछे पड़े हैं अनियल की जिंदे की कुछ ही दिनों क महमार है वो जैसे जेल से बाहर आएगा सब लोग उसके तूट पड़ेंगे तुम्हारे भाई के साथ भी यह हुआ था तो जानती नहीं मेरी बच्ची तुम्हारे भाई के साथ भी यह हुआ था वो गुंडे लोग उसे मारने का पूरा प्लान कर रहे हैं और पुलिस भी उनका सपोर्ट करने वाली है, और अगर वो बाहर आ गया, तो पुलिस वारे उसका इंकाउंटर करने के लिए उसका इंतजार कर रहा है, ये जो भी हो रहा है, अनिल उसका जिम्मेदार है, देख दिलिया, हमारे घर में किसी का भी घरसंसा ठीक से नहीं बसा, तुम्हारे लि मिलतो लो बेटी, आजाओ, दिविया, दिविया, तुम्हारे आंटी कहा है, मां छट पर कपड़े सुखा रही है, तुम्हेरे साथ चल दी, अरे लेकि कहां नहीं जा रही है, आंटी, ये क्या हो बेटी, आंटी मुझे आपकी मदद चाहिए, आंटी, क्यों, अगर वो कर सकती, जब से मेरी पती हमें छोड़ कर गया है, अनिल मेरे लिए मर क्या है, प्लीज आसा मत बोलिये, आंटी, मैं आपके समने हाथ चोड़ती हूँ, आने वले एक मैने में उसको मारने का प्लान बनाया है, उन गुंडों ने, मारने दो, मा होकर मुझे दुख नहीं है, मैं इस वक्त सब बताने के स्थिती में नहीं हूँ, आंटी, प्यार करती है उसे, अगर वाके में प्यार करती है, तो तु अपने भाविश्यों को बिगाडने पे दुली हुई है, मेरा बेटा गलत इंसान है, उसके पीछे अपनी जिंदे की बरबाद मत कर बेटी, अब ऐ मैं आंटि ऌसे अइसा क्यों कह रही है, यार्ठी, गलति तो इंसान सही होती है, आप उसे माफ नहीं कर सके, अगर उसने मेरा सुकुन छीना होथा, तो माफ करती थी, लेकिन उसने मेरा कुम-कुम मुझ से चेना है, तो कैसा माफ कर दूँ, उसे है? दीवयां ये तो क्या बोल रही है आंटी मैं आनेश बहुत प्यार करती हूं अब आप बताइये मैं क्या करों दिव्या तू अप को चलना है तो चलिए वर्ना मैं अकली चलिजाओंगी मा मेरी बात मानो डिवयां केसाथ चलो अंटी प्लीज सुने, आपका बेटा मेरे बेटे को मानने का प्लान कर रहा है आप कैसे भी अपने बेटे को समझाईए क्योंकि हमारे आगे पीछ और कोई नहीं सुनो बेटी, बच्चों को जर्म देकर जिन्देगी में क्या-क्या सहना नहीं पड़ता है ये मेरी बेटी सुवर्ना है जिस तरह से तुम मेरे पास आई हो अगर मैं भी तुमारी तरह वहाँ जाती तो इसका सुहा गुजर्ने से बच जाता हाँ बेटी, अगर ये बच्चे अपनी मा की बात सुनते तो इस दुनिया में गुंडागर्दी कभी नहीं होती ही अगर तुमारा बेटा मर गया तो तुम रोगी और मैं भी तुमारी साथ आसु बहाँगी अगर मेरा बेटा मर गया तो ये नालायक बच्चे काप सुधरेंगे पता नहीं आपस में लड़ेंगे एक दुसरे से दुश्मनी करेंगे दंगा फसाद करेंगे खुद तो समशान में जाएंगे और अपने घरवालों को भी समशान में लेकर जाएंगे उनकी तुम आश छोड़ दो जब कोई बेटा अपने हाथ में तलवार उठा ले तो उसके मा को अपने कलेजे पर पत्थर रखकर ये सोच लेना चाहिए कि उसका बेटा मर गया मैंने तो अपने दिल पर पत्थर रख ले लेकिन इस बच्ची ने मुझे मजबूर किया यहाँ पर आने के लिए कौन है तू उसकी बीवी है क्या होने वाली बीवी हूँ सती सावित्री बनकर जीना अगर तुम्हें पती चाहिए तो हर देन तुम्हें यम्राज से लडाई करनी होगी आंटी चलो यहां से अच्छा दीदी चलते हैं संभल कर जाना क्या डार्लिंग डॉंकी डॉन अनिल जी ने चूड़ीदार कमीज भेनाकर कंप्रोवाइज करने के लिए बेजा है क्या आज तक हूँ हमारे साथ उचल कुद कर ला था लगता है उसमें जीने की तमन्ना जाग गई है लड़ाई जगड़ा छोड़ दीची मैं आपके समने हाँ जोडती हूं यह डबलु डबलु एफ का खेल नहीं है कि जब मन हुआ टीवी बंद कर दिया है यह वो रहेगा यह हम रहेंगे समझी अनिल की तरफ से मैं आपसे माफी मांगती हूं बहुत से आना है खुद निप है सब कुछ रेड़ी है बस उसकी पैकिंग बाकी है डालिंग और तु अपने लिए पहले से एक सफेज साड़ी खरीद ला ऐसे क्या देख रही है इसका क्या मतलब है डार्लिंग कि इस लिए रिक्वेस्ट नहीं कर रहे थी कि तुम लोग उसको मार दोगे क्योंकि उसके हाथ हो तुम्हारा खुर्ण नहों जाए इस लिए मैं तुम्हारा था नहीं कर सकती हूं जाओ अँटी हाव डार्लिंग हमारा ही टाइम खराब है जो गाली देता है उसे देने दो तुम वहां क्यों गई थी मेरी माँ और बेहन को साथ ले करके तो क्या करती मैं मैं क्या करती बताओ ना वो लोग तुम्हें मारने का पूरा प्लान बना चुके थे और यह जानने के बाद मैं एक प सामझने के कोशिश करो चानते थे तुम्हारे बाहर आते ही तुमारा एंकाउंटर हो जाएगा तो फिर बाहर क्यों आये प्रिया आयी थी उसको देखना था एंकाउंटर से मैं नहीं डरता तुम प्रिया को अभी भूल नहीं पाये हो ना वह तो लोन लाइफ के लिए मेरे दिल में बस गई मेरे साथ यह मेरे साथ ही थेंक्स ये दिव्या अरे मेरी बात तो सुन बसकर यार वो दिव्या उसको जहां नहीं जाना चाहिए था वहां वहां जाकर आई वह पुलिस वालों के सामने गुंडों के सामने ते लिए हाद जोड़ रही है और तुए क्यों से हट कर रहा है यार मैंने उसे कहा हट किया या अरे अब तक तो उसने भी मुझे कुछ नहीं बोलाया चोटे ऐसा करने से उसे खुशी मिलती तू क्यों इतना परिशान होता है और तू क्या प्रिया के पीछे नहीं भागता मेरे हिसाब से तो तुझे दिव्या से प्यार करना चाहिए प्रिया से नहीं तेरे लिए वही तो पता नहीं कितना वक्त और लगेगा दिव्या को कह दे वो मान जाएगी मैं गैरंटी लेता हूं यार दिव्या बहुत अच्छी लड़की है और ये मैं तुमसे बहतर जानता हूं और मैं ये भी जानता हूं कि वो मुझ पर मरती है कभी-कभी मैं सोचता हूं उसकी गोद म न हो जाए, इसलिए मैं उसे कभी कह भी नहीं पाया, मैं उससे हमेशा दोरी बना के रखता हूँ ताकि वो खुश रहे, तुझे क्या लगता है, मैं समझता नहीं, मैं सब समझता हूँ कि वो मुझसे कितना प्यार करती है, अगर प्रिया आ गई तो, अगर वो आ गई तो वा होगा इसी तरह वाइड करता रहूंगा वो भी एक दिन ठक के खामोश हो जाएगी और एक दिन उसकी मा किसी अच्छे लड़के को देखे उसकी शादी करवा देगी और मैं उस पागल चंदु का चैप्टर क्लोज करके उस पीम का भी चैप्टर क्लोज कर दूँगा और फिर मा के आगे हाँ चोड़कर निमो की शादी करवा दूगा और उसके बाद फ्री वर्ड हो करके भगवान से कहूँगा कि मेरे नसीब में जो भी है मैं वो खुशी-खुशी अकसप्ट कर रहा हूँ पहाकल हो गया है तू प्रिया प्रिया अनिल सिब तुमसे प्यार ही नहीं करता था बलकि पूजा करता था वो सब कभी तुम्हें नजर नहीं आया तुमने कभी देखने की कोशिश ही नहीं की मैं इस बारे में अभी बात नहीं करना चाहती पहले ये बताओ कि वो है कहां उसे पता चला था कि एक गुंडा, तुम्हारे चेहरे पर एसेड फेकने वाला है, इसलिए उसका खुन करकी जिल में बंद है। लेकिन मैं उससे मिलना चाहती हूँ। उससे कोई नहीं मिल सकता, लेकिन मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। लेकिन क्यों? क्योंकि इस पूरी दुनिया में तुम एक ही हो, जिसकी बात वो नहीं टालता। मैं जानती हूँ कि वो तुम्हे कभी ना नहीं कहगा। तुम्ही उससे समझाओ कि ये पाप की दुनिया वो छोड़ दे। प्लीज, उससे समझाओ ना प्रिया, प्लीज। ये गुंडा गर्दी वो छोड़ दे, प्लीज। ठीक है, मैं उसे इस दलदल से निकालने की जरूर कोशिश करूँगी, लेकिन फिर उसका खयाल तुम्हे रखना होगा। ठीक है प्रिया, किसी के कहने पर वो मुझे प्यार करे, वो प्यार मुझे नहीं चाहिए, ये सला हमारे से पहले यहां पहुचिया, ये, क्या गुरू बना के बैठे हो, क्या थानेदार, काय को डिस्टर्फ कर रहा हो, हाँ, बहुत बड़ा सीम है न, सुन रहे है, हमारे लिए तो यही सीम है, और यही पीम है, ठीक है, अपने पीम को बाहर आने को बोलो, उसकी बे समझा क्या है, अनिल, जल्दी बाहर आना, हाँ, तो बेल लेके आओ न, ये, कोट का अडर है, ठीक है तो, कोट का बेल अडर लेके आओ, मुझे यहां से निकालो, मुझे मारो, और यहीं पर सुलाओ, हम लोगों को दूसरा काम नहीं है, क्या लगों ने बेल नहीं करवाई निकल गया बाहर, लेकिन ये बहुत ही खतरनाक होगा, वो लड़की अगर इसे चौथे माले से कूदने के लिए कहेगी न, तो ये बिना सोचे वहां से कूद जाएगा, ये बाहर जाएगा तो क्या होगा इसका, पता नहीं कैसे आदमे से पहला पड़ा है, अनिल, अनिल, ह वं, कुछी कुछ नहीं होने वाल हें, तो चलिंए, नहीं ब्रिया इस वक्त मिरे दिमाग में एक नहीं कई बात इंगों रही है, मेरी वज़त से, तुम लोग किसी मुसीबत में पढ़ जाओ, जाओ यहां से, अनिल, तुम नहीं चुछा नो, तुम से जरूरी बात करनी है तुम जहां ठेहरी हो मैं वहां के तुमसे बात करूंगा पावलों जैसे बात हैं मत पुरू अनिर हम तुम्हें यहां छोड़कर जाने के लिए बेल पर छुड़ा कर नहीं लाएं हैं तुम चलते हो या नहीं लेकिन दिव्या मेरी बात तो यह लोग मुझे मारने वाले हैं प्लीज तुम लोग मेरी कमसौरी मत बनो मेरी बात मानों यहां से चली जाओ यहां से जाओ को अधिए पर पामार्णल को प्रेस्ट हैं से जाओंने जने हो अ ब wonderful वो बाग रहा है अरो पकान उसको, यपनी कात आई उसको, कात आँ कात आँ कुछ तरेक काई कर दो बार शो! उिसटे लात! निसटे लात! झाल पुमानको नपकर लु सको जुसको! बाकर दोली खराण कि वे बुसको!! झाल सक रिमसा पज हो जान को cheesy¹ पाम चुसको. पाम ही तके हैं? झाल सक कांज बु सक कांज थे ऑन, आननननन आनन एक्षबyeong आनन्न एक कर knocked कर फक कर दो हुआप़्ट fø six हुआ पक घड़ ca जड़ा छिख फको कर दो खिया pişा वका पर जया हुआल यॉ यॉ हनुआ सी हाँ आजी सो एज आजी आजी सनी अजी हरा लौती हर्त ??? कई मिधे रही दस देखो कई मायख सी कईanne आज्छा ह्कोग सरव नहीं हाने! παर वसको! अने अने! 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 को यफ नहां हाजू सुधान कि अने क्या तुम मुझे प्यार करते हो कि बोनो हाँ पर इससे किसी को क्या फर्पड़ता है लेकिन तुम ने मुझे पताया क्यों नहीं दर था कि कहीं तुम मुझे बनाना कर दो और इस प्यार के लिए तुम अपनी जिंदगी को इस मुकाम तक ले आए क्या करता तुम्हें इसका एसास नहीं है और यही मेरी घलती है फर्स्ट अफॉल सॉरी अनिल लेकिन मैंने कभी तुम्हें इस नजर से नहीं देखा जानता हूं बच्पन से ही मेरा एक पैशन था कि म मेरे अंदर जो टैलेंट है मैं उसे आगे लेकर जाओं लेकिन मेरी गरीबी ने मुझे रोक लिया और अनिल यहां पहुचने की बाद इस प्यार मुहबद की वजह से मैं अपनी सपने को इस तरह से अधूरा नहीं छोड़ सकती अनिल यह भी जानता हो जानते हुए भी का मतलब तो यही हुआ कि मेरे अंदर फीलिंग्स ही नहीं है अनिल मैं यहीं चाहती हूँ कि तुम हमेशा खुश रहो हर एक पल तुम्हारी काम्याबी के लिए द्वा करती हूं मैं जब मेरे साथ कोई नहीं था उस वक्त सिर्फ तुम थे जिसने मेरा साथ दिया जब मेरी माँ इस दुनिया से चली गए और मैं अकेली रह गई तो तुम ने आकर मेरा हाथ था मानिल भाई बेहन पापा आंटी अंकल किसी भी रिष्टे की कमी नहीं महसूस होने दी तुमने मैंने कभी भी ये शिकायत नहीं की कि मेरा कोई नहीं है क्योंकि तुम थे भागवान ने मुझे वो सब कुछ नहीं दिया लेकिन तुम्हारे रूप में एक फ्रेंड दिया तुम नहीं मुझे सब का प्यार दिया मुझे जब भी किसी चीज की जरूरत महसूस होती थी मैं तुम्हारे पास आती थी हर बात के लिए मैं तुम पर ही डिपेंड रहती थी और तुम हमेशा मेरी हर प्रॉब्लम को सॉल्व किया करते थे अनिल तुम ने मेरे लिए बहुत कुछ किया है अनिल मेरे दिल में तुम्हारे लिए एक बहुत ही खास जगह और वो जगह है एक छोटे से भगवान की आप तुम ही बताओ मैं क्या करूं है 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 तो मैं अपने भगवान के साथ वैसा रिष्टा कैसे रख सकती हो जैसा तुम चाहते हो अब प्रिया प्रिया स्री तुम इरी प्रिया तुम मेरी बात कभी नहीं डान्यदिगी दिल तुमारी जी पहात के kalau प्रियोड हम प्रीव, प्रीव, आयल, अब चाहे मेरी जान ही क्यों ने चली चाहा, मैं तुम्हें प्रॉमिस करता हूं प्रिया, मैं ये काम कभी नहीं करूँगा, तुम खुश होना, इसके लिए इसको क्यों खुश होना है, मुझे तुमसे कुछ कहना है, क्या कहना है, I love you, अब ऐसे मत कहना कि ये नहीं होगा, मैं तुम्हारी जिंदेगी सवारना चाहती हूं, उसके लिए प्यार चाहिए, और वो प्यार सिर्फ मैं ही तुम्हें दे सकती और तुम्हे सच्छा पैसित मैं ही करती हूं, मैंने तुम्हें हर तरह से सहन किया हुआ है, जब मैंने तुम्हारे लिए किया उसके लिए तुम्हें मुझे प्याल करना ही होगा, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. झाल झाल